प्राइस द्रॉप को लेकर मुझे रेगुलर्ली बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती है तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्याद एक अच्छा ओफर देखने को मिल गया है स्पेशली आइफोन 12 अच्छा प्राइस द्रॉप देखने को मिल गया है अगर आप आइफोन 12 या फिर आइफोन 13 को बाय करने के लिए सोच रहे हो स्पेशली आइफोन 13 पे बहुत ही ज़्याद अच्छा प्राइस द्रॉप आया है तो सबसे पहले हम बात करते हैं आफर की मतलब की आफर कहां पे एपली के वेल है तो इन्होंने मुझे बताए कि ये ओफर केवल डेली में अप्लिकेबल है मतलब की डेली में आपको जितने भी एप्टरोनिक्स के स्टोर देखने को मिल रहे है सब पेच चीज अप्लिकेबल है इसके बात करते हैं आइफोन 13 की प्राइसिंग की तो आप देख सकते हैं इसके जो 15% का ओफ देखने को मिलना है जो की काफी ज़्यादा बड़ा अमाउंट है 11,900 रुपीज प्लस आपको इस पर 6,000 रुपे का कैश बैक देखने को मिलना है जिसके बाद इसकी एफेक्टिव प्राइसी लगबख 62,000 रुपीज तो मेरे साब से डील बहुत ही ज़ादा अच्छी है अगर आपके बास इन तिनों कार्ड़ में से कोई भी कार्ड है या फिर आप किसी से बोरो कर सकते हो अपने फ्रेंड या फिर फैम्ली मेंबर से बाई कर लेजिए, बहुत ही ज़ाद अच्छी डील मिल रही है, लिमिटेड टाइम ओफर है और हमें नहीं पता है कि इसके बाद इतनी अच्छी प्राइसिंग कब आईगी तो जो लोग डेली में रह रहे हैं, specially उनके लिए बहुत ही ज़ादा अच्छा उफर है अगर आप आज की डेट में आईफोन 13 या फिर आईफोन 12 को बाई करने का सोच रहे हो डेफिनिटल आप यहां से बाई कर सकते हो उसे के साथ बहुत सारी लोग को डाउट्स होंगे, यहां से पर्चेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए तो कैस ऐसा कोई भी इशू नहीं है, ट्रस्टेड एपल का प्रीमिम रीसेलर है, जैसे कि आपको और भी रीसेलर देखने को मिलते हैं आइनवेंट, मैपल, उसे तरीके से एप्टरोनिक्स भी है, मुझे कुछ लोग के मन में कैश बैक को लेकि भी डाउट होगा, कैश बैक इंस्टेंट है, फिर कुछ दिन के बाद आएगा तो कैसे सभी जगा की तरह आपको कैश बैक इंस्टेंट तो देखने को नहीं मिलता है, बट तीन महिने के अंदर अंदर आपके पास कैश बैक आ जाता है तो कैसे अगर आपको इस ओफर को लेकि कोई भी डाउट से है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना इन दुनों डील में से आपको कौन सी डील जादा अच्छी लगी है, कमेंट डाउन बिलो चैनल पर नियूँ है, so make sure to subscribe this channel along with bell icon and don't forget to like this video, मिलते हैं मेरे next informative videos में, till then, take care